समस्कार दोस्तों, चनल में आपका स्वागत है, आज की वीडियो मैं करने वाला हूँ उसमें मैं आपको पाँच ऐसी मिस्टेक बताऊंगा जो कॉमन है और हर ड्राइवर स्टार्टिंग में जो की लेर्णिंग के टाइम में यह mistake हमेशा करते हैं और यह mistake ऐसी है जो कि dangerous हो सकती है और कह सकते हैं कि आपकी कार कहीं भी हिट हो सकती है अगर यह mistake अगर आपसे होती है तो तो friends इस वीडियो में मैं complete पांच जो basic thing है जो common है जो हर driver गलती करता है या फिर जाने अंजाने में हो जाती है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप यह वीडियो पूरी देखें इसमें solution भी मिलेगा जो मैं मिस्टेक बताने वाला हूं तो friends सुसी के साथ मैं आपको solution भी दूँगा इसका मिस्टेक जो common mistake होती है चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहूंगा अभर वीडियो पसंद है तो लाइक करें कमेंट में कुछ कहना चाहते हैं कमेंट करें और चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को तो हमेशा क्या होता है राइट साइट में जो ट्राफिक आ रहा होता है तो उस पर ध्यान चल जाता है बहुत ज्यादा तर होता है कि कॉंटिन्यूसली आप उस ट्राफिक पे देख रहे हैं ध्यान दे रहे हैं जो कि आप मर्ज करेंगे जिस ट्राफिक में तो अगर आप वहां ध्यान देते हैं और आगे ध्यान आपका छूट जाता है तो यह बहुत बड़ी को पर स्पीड में कार को अपनी थटी की स्पीड में श्ला रहा हूँ और अभी मैं लेफ्ट टेरेखन हैं चाहिए यह अपने राइट सेटी 2 इमरे यह थांद हो देखने और क्यक्त कि आपका दिखने कर से लोकेशन पे भी ध्यान दूंगा सब्सक्राइब कार को अगर स्टॉप कर देता हूं तो कॉंटिन्यू देखता हूं तो अलग बात है लेकिन अगर मैं कॉंटिन्यूसली स्टो मुवमेंट में चला रहा हूं अपनी कार को और कनेक्ट कर रहा हूं दूसरे तरफ से तो मैं इस चीज़ का ध्यान दूँगा कि मेरी कार जहां जा रही है वहां मेरे पास कंप्लीटी स्पेस हो पहली मिस्टेक जो मैंने बताई कॉमन जो अभी जैसे आपने देखा इंटरसेक्शन में कोई ट्राफिक आ रहा होता है तो उसमें हम किस तरह से कार को अपनी कनेक्ट करते हैं हमें आल टाइम जैसे मैं लेफ टर ले रहा था तो राइट साइड से ट्राफिक आ रहा था तो हमेशा मैं ऐसा नहीं करना कि कॉंटिनूसली है मैं राइट साइड पे देखूंगा मुझे अब जहां मेरी कार स्लोली मूव हो रही है उसका भी ध्यान देना बहुत जरूरी है तो फ्रेंट सेकंड मिस्टेक जो कॉमन है और मैक्सिम ड्राइवर जो नए सीख रहे होते हैं या सीख चुके होते हैं जो करते हैं वो हर बढ़ अपनी करते हैं अपनी कार को स्टार्ट करके आगे बढ़ाने में या स्पीड लेने में हर जगा तो कि आप नए ड्राइवर हैं या न्यू सीख रहे हैं तो मैं आपको ये एक बहुत अच्छी टिप देने वाला हूँ कि आप कभी भी हर बढ़ाये मत हर एक चीज का learning का time लगता है हर एक ड्राइवर का हर एक जो person होता है उसको अलग अलग time के इसाब से अपनी learning सीख नहीं होती है आप ऐसा नहीं हो सकता है कि आप कहीं बैटे हैं साथ में किसी के और वह expert driver है या बहुत सालों से drive कर रहा है तो आप एकदम से driving seat पे आके उनकी तरह drive करने लग जाएंगे या वो जैसे करते हैं exactly वो करने लगेंगे ऐसा नहीं करें आप अपना time पूरा लें आप steering को completely समझने की कोशिश करें क्लच का यूज समझने की कोशिश करें ब्रेक को समझने की कोशिश करें तो जैसे अभी बहुत जगा क्या होता है न्यू ड्राइवर्स यह होते हैं जैसे अपने कार में बैटे पस यह लगाया फटा फट एकदम क्लच को छोड़ा accelerator प्रेस किया कंट्रोल स्टेरिंग का कंट्रोल पापर नहीं आ रहा है लेकिन कार को स्पीड ले रहे हैं इस तरह से जैसे कंट्रोल जैसे कार को कंट्रोल कर रहे हैं ऐसा नहीं करें आप पहले पूरा स्टेरिंग का कंट्रोल समझ लें साथी साथ अपने क्लच का मुवमेंट समझ लें करना है यह सारा समझने के बाद ही आप अपनी कार को एक स्पीड में जो की बोल सकते हैं दीरे-दीरे आपका हो पाएगा या आप जैसे एक एक्सपर्ट की तरह ड्राइव करना चाहते हैं वैसा आप दीरे-दीरे कर पाएंगे एकदम से नहीं होगा वह चीज तो आप जितना टाइम लगे आपको चीजों को समझने में स्टेरिंग क्लच एक्सलेटर ब्रेक और डाउन शिफट अप शिफट गियर शिफट जितना टाइम लगे अराम से लीजिए और प्रैक्टिस करेंगे तो आप जितनी दीरे-दीरे सीखेंगे उतने बेस्ट ड्राइ लेते हैं पट उनसे यह गलती होती है कि वह समय जैसे ही कोई फैमिली फ्रेंट्स यह कोई भी बैठता है कार में तो उनके क्या करते हैं कि उनको एक्सपर्ट दिखाने के लिए या फिर दिखाने के लिए हमें ड्राइविंग आती है तो वह एकदम से सब कुछ यह हैं जो कॉमन है आप पूरा टाइम लें अपनी ड्राइविंग को सीखने में इसको और अच्छा करने में इसमें प्रैक्टिस लग सकती हैं आप 25 यह सेखने quan क्या चीज क्या करनी है यह 10 मिन का काम नहीं है यह फूरी सीखने में आपको महीने महीने और सालहों है लग सकते हैं तो यह था friends जो mistake यह कॉमन मिस्टेक जो करते हैं लोग और अब सब्सक्राइब नेक्स्ट में आ रहा हूं जो लोग करते नहीं है कि अभी जैसे judgment लेना मुझे मैं तौन ले रहा हूं मुझे judgment में पहुंचने के क्रॉस करने के बाद मैंने ब्रेक लगाई तो यह चीज़ अगर आप करते हैं तो इस कॉमन मिस्टेक को सुधार लें क्योंकि मैक्सिमम ड्राइवर्स यह मिस्टेक करते हैं अगर आपसे मिस्टेक हो रही है तो उसको overcarm करना की स्टार्ट कर दें किस तरह से अपने ब्रेकिंग का करना है या टर्निंग में आपने किस तरह से जज्ज्मेंट लेनी है अब हैं मेरे को ब्रेक अप अप्लाई करनी है या स्लोडाउन करना है तो मैं बड़े अराम से हल्की सी ब्रेक अप्लाई करूंगा मेरे आगे बाइक है उसकी स्पेस हो गई अब मैं डिकेट टर्निंग ले लूँगा अराम से मैंने इसमें ऐसा नहीं किया कि मुझे पहले ब्रेक लगानी अभी देखे फिर इंटर्सेक्शन आ रहे हैं मैं राइट के तरफ देखूंगा स्पीड ब्रेकर है तो स्पीड ब्रेकर को अपने कॉर्टिंग क्रॉस किया साथ ही साथ मैंने राइट में देखा एक सेगड लिए राइट देखा बाकी मेरे को आगे द्यान देना है मेरी कार किस तरफ जा रही है यह मिस्टेक होती है कि आप जज्जमेंट नी ले पाते हैं अपने इंटरसेक्शन में कहां पहुंश रहे हैं कहां ब्रेकिंग की डिस्टेंस लेनी है या फिर आप कितनी टर्ण लेकिए अपनी कार को स्ट्रेट करना है तो यह जो कॉमन मिस्टेक है फ्रेंट जो हर ड्राइवर करता है मैं कहूंगा एवरी वान इविन मैंने भी किया हो गए यह मिस्टेक अभी याद नहीं है क्योंकि सालों सालों गए चलाते हैं तो लेकिन यह मिस्टेक जो है बहुत ही कॉमन है हर कोई करता है यह मिस्टेक अगर आपसे मिस्टेक होती है तो इसको प्रैक्टिस करें इसको ओवर कम करने का तरीका यही बता सकता हूं कि आप फर्स टेम अगर करेंगे आपको डिस्टेंस आपकी कार का ब्रेकिंग डिस्टेंस पता चले यह देखिये कार कंट्रोल करते हैं अब यहां से स्टेट में रस्ता नहीं, मैं हलका सा तिल्ट करके फिर इसट्रेट जाओंगा, यह देखिए, अगर ऐसा करते हैं, तो मुझे राइट साइड में भी लोग करते हैं यह जो mistake है बता रहो हूं आपको टूवे लेन में जब हम बोट साइट से ट्राफिक आ रहा होता है उसमें जज्जमेंट लगा रहे होते हैं तो यह मिस्टेक होती है फ्रेंट्स अभी आप एना फुट कॉम्मेंट देख सकते हैं और जो कॉमन मिस्टेक की मैं बात कर रहा हूं जो कि अब दूबे लेन में दिखाने वाला हूं कि आपने जज्जमेंट लेना होता है स्पेस का और बहुत जंग क्या करते हैं अभी देखें जैसे यह कार रुपी है तो मुझे कंप्लीट स्टॉप नहीं करूँ मैं हलका सा राइड लेके स्ट्रेट कर लूँगा तो यह एक और मिस्ट को ओवरटेक ले सकते हैं आभी मैं आपको दिखाता हूँ एक और एक और mistake जो common करते हैं लोग जैसे अभी ये देखिए ये एक by lane है तो अगर सामने से कोई car आती है तो मुझे space देनी होगी space देनी के लिए मैं इस कार के पीछे suppose कड़ी कर देता हूं ये देखिए कार के पीछे अकर खड़ी कर देता हूं और यहां से कार निकलने देता हूं तो यह mistake होती है कि हमें judgment नहीं लग पाता है कि हमें कब रोकनी है तो इसके वज़ाए आप क्या करें आप कार को थोड़ी सी distance में रखें और मिधल में रखें और को स्के रोड में डिसन्स मेंदे से यह होगा कि आपको स्टेरिंग्स पूरा नहीं हुमाना हो पर पड़ा के अपना judgment लेके कार को आगे बढ़ा सकते हैं तो इससे क्या होगा旁गाार आपको स्टेरिंग का उइसिवा है आपको पीछे मेरे सामने से कुछ ट्राफिक आ रहा होगा तो मैं इस तरह से slow down करूंगा और middle of the road रखके जैसे ही distance मिलेगा तो मैं right चला जाओंगा मैं चाहता तो उसके पीछे भी रोख सकता तो वो common mistake होती है जो panic हो के new driver करते हैं कि कार के पीछे वेट कर देते हैं और वेट जब करते हैं तो पीछे वाले वेहिकल को लगता है कि आप पार्किंग पॉजिशन में और सामने से जो ट्राफिक आ रहा होता है आप उसका ज़ज्मेंट नहीं ले पाते हैं क्लियर व्यू नहीं आता है और दूसरी चीज है आपको इस टेरिंग आप आगे बढ़ाने लगते हैं आपको पूरा टर्न लेना पड़ता है और वो टर्न लेने की वज़ए से आप क्या होता है क्रॉस पिल्दब जो रोड है रोड के एक common है जो कि यह fifth common mistake जो कि यह वीडियो का end की mistake बताने के वाला हूँ अभी देखे मैं ठूए LA में हूं सामने लेड़ द्राइवर् जो सामने से ट्रैफिक आ रहा हुँड तो उस पे धयान देते हैं कि क्या कौण सी कि यह कि जगा है ऐसा नहीं करें आप अपनी जगा में धयान दें सबोस्श्य मेरी लेन है यह इस यह गया मैं मैं जाओंगा मेरे को कितनी इस पेस चाहिए अपनी कार को निकालने के लिए अगर मेरे पास पैस नहीं होगे तो नरोक स्पेस कर्वारओं करका और पहले इस प्रेट करका यह दूर मैं दिखाता हूं ब्हू जब इसा था रगए नहों से करला आती है यह देखिए यहां से टर्णिंग है और यह देखिए सामने made का रही है और suppose कोई कार आती है तो यह देखिए यह कार मैं कार पे ध्यान दिःती है कि अपनी स्पेसरे मेरी कार निकल सकती है इसके अकॉर्टिंग में स्चेरिंग को कंट्रोल करूँगा और सिसाद इसाद प्रेक और एक्सेलिटर का यूज करूँगा मैं ऐसा नहीं है कि उस कार पे धीकाן की ठीए दोब तो जो कित्ने दूर में है या कितने कि उसको उसके पूस कितनी जगा जो है अपनी कार का यह देखिए मेरे पास जगा नहीं थी मैंने कि उनको डिपर दे दें कि आप supposed ये कार खड़ी है सामने से आ रही है मेरे पास स्पेस नहीं है लेफ्ट में मैं एकदम कॉर्णर में हूँ नैरो लेन में हूँ और मुझे दिख रहा है कि उनके पास लेफ्ट वाइड में लेन में स्पेस है तो मैं क्या करूँगा मैं डिपर दूँगा उनको और बोलूँगा कि स्पेस क्रियेट करने मतलब डिपर देने का मतलब है कि मेरे लिए स्पेस देना वो सकता है ऐसा सिच्वेशन यहां पर मिले फ्रेंड्स मैं दिखाता हूँ आपको फिर अभी यहां से जो ट्राफिक सामने से आ रहा है उसके अकॉर्डिंग मुझे अपनी कार को कंट्रोल करना है पही है ऐक ड्राफिक सब्सक्रा तो मैं डिपर देकर उसको कहता कि इस being your यह मैं मेरे पाइस जा प्रेंड करने के लिए उससे का यह देखेंजाय कर को वो slow down होके car को अपनी left side के तरफ जो कि उसके पास space है तो यह देखिए, यहां भी space है, उसके पास मैं डिपर दूँगा, ताकि वो left side उसके पास जो space है वो utilize करे और मेरे पास space create हो जाए कि मैं car को निकाल सकूँ. इसमें मैं mistake जो बता रहा था common किस तरह से इसको overcome करना है, आपने judgment अपनी कार का लेना है, आपने दूसरी कार पे जहां नहीं देना है और इस पे एक और चीज़ आपको बताता हूँ, जैसे कि यह two way lane है, आप left side lane में चला रहे हैं, तो आपने अगर judgment लेना हो कि आप सही direction में ह join होनी चाहिए, यहाँ पर मैंने space की demand की, और यह मुझे signal भी green मिल गया है, आपे, आपको दिखाता हूँ, इसी lane में आगे चलके, जो मैं आपको explain कर रहा हूँ, कि आप अपनी lane में किस तरह से judge करेंगे, कि आप सही correct location में है, सबसे पहली चीज़ तो यह जो wide strip आपको देख रही है, जिसके left side में अगर आप हैं, तो आप correct lane पे चला रहे हैं अपनी car को, और दूसरा point में बता देता हूँ आपको, जिससे आप judgment करेंगे, तो जो part है, आपकी lane का, उसको half अगर आप देखते हैं, और अपने left leg को, left leg को उसके साथ parallelly match करते हैं, तो आपकी car जो है, जो है, middle में है, या आपके left lane के middle में है, वो आप इस तरह से कर सकते है, road का middle जो है, उसके साथ अपना left leg को match करेंगे, straight इक्तम, उससे आपकी judgment perfect होगी, कि आप correct direction है, या correct place जो है, जो है, जो आपकी car में होना चाहिए, या right ना left, इक्तम, straight आप judgment रहे सकते हैं, friends, I hope आपको ये 5 mistakes समझ में आई होगी, common mistake है, जो हर कोई करता है, तो अगर आपने कोई वीडियो पसंद आई है, friends, तो like करें, comment में कुछ कहना चाहते है, comment करें, और channel अब तक आपने मेरा subscribe नहीं किया, तो friends channel को जरू subscribe कर ले, thank you friends, good day and drive safely.